नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल के हत्थे चढ़े तीन आतंकियों से कई अहम खुलासे हुए हैं। मुख्य आरोपी शहनवाज साथियों के साथ दिल्ली एनसीआर समेत उत्तर भारत की 18 जगहों पर रेकी कर चुका था। उसे सीमा पार से निर्देश था कि बड़े पैमाने पर ब्लास्ट कर तबाही मचानी है। आईएसआई के इस पुणे मॉड्यूल में नौजवानों को भर्ती करने से लेकर उन्हें विस्फोटक तैयार करने और उसे ब्लास्ट करने की ट्रेनिंग भी दी जा रही थी। जांच से जुड़े वरिष्ठ अधिकारियों ने बताया कि इस आतंकी मॉड्यूल में न सिर्फ केमिकल के जरिए बम बनाए, बल्कि पुणे के जंगलों में इसे ब्लास्ट का ट्रायल भी किया था। इनके निशाने पर देश के कई भीड़भाड़ और वीआईपी इलाके थे। शाहनवाज के ठिकाने से भारी मात्रा में लिक्विड केमिकल बरामद किया गया है, जिसका इस्तेमाल आईईडी बनाने में करने वाले थे। सेल के अधिकारियों के मुताबिक इन्हें आईईडी बनाने में महारत हासिल है। ये बड़ी आसानी से बम बना लेते हैं। आतंकी मॉड्यूल में भर्ती किए गए कुछ संदिग्धों को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। इनकी भूमिका भी शक के दायरे में है। पुलिस को ये सूचना मिली है कि इन्हें भी ब्लास्ट के लिए कुछ टास्क दिए गए थे। हालांकि क्या टास्क दिए गए थे, फिलहाल इसकी पूछताछ की जा रही है। इन्हें कब और किसने मॉड्यूल से जोड़ा, पुलिस इस बारे में पूरी चेन को खंगाल रही है। पुणे पुलिस और एनआईए की टीमों ने कुछ दिन पहले ही आतंकियों की तलाश में राजधानी के मध्य दिल्ली और दक्षिण पूर्वी दिल्ली के कुछ इलाकों में छापेमारी की थी। पिछले कुछ दिनों में एनआईए ने दिल्ली एनसीआर, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, यूपी समेत कई राज्यों में लगातार छापेमारी कर रही है। इन दौरान कुछ जगहों से एनआईए की टीमों ने हथियार और गोला बारूद भी बरामद किया है। आतंकियों के निशाने पर कुछ प्रमुख मंदिर और अन्य स्थान थे। सूत्रों के मुताबिक इसमें सबसे प्रमुख स्थान मुंबई के मरीन ड्राइव स्थित चाबड़ हाउस और प्रमुख मंदिर में अयोध्या का राम मंदिर निशाने पर था। कोलाबा स्थित चाबड़ हाउस पर 26/11 में भी आतंकी हमला हो चुका है। बताया जा रहा है कि आतंकी 26/11 से भी बड़ा नुकसान पहुंचाना चाहते थे।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।